हेलो एवरीवन, तो अगर आप भी रोज़ का वही खाना खा खा के बोर हो गए हैं और अब कुछ अलग खाना है, या गर्मियों में कई बार होता है कि पूरा खाना बनाने का मन नहीं करता है, तो चलिए आज मैं आपके लिए एक ऐसी डिश लेके आई हूँ ना जिसको खाने के बाद आपकी सब तारीफ़ ही करेंगे। बहुत टेस्टी लगता है और बनाना बहुत ईजी है। तो चलिए इसको बनाने के लिए क्या-क्या चीज़ें लेनी है और क्या करना है, चलिए हम जानते हैं। तो इसको बनाने के लिए मैंने यहाँ एक बोल में ना इस कप से तुअर की दाल यानी अरहर की दाल ली है। इसको एक बार वॉश करके ना पंद्रह मिनट तक पानी में भिगो के रखना है। यहाँ मैंने पहले से ही पंद्रह मिनट पहले दाल को भिगो के रख दिया था और यहीं कुछ चीज़ें और भिगो के रखी थी। साथ ही यहाँ मैंने मूंगफली और इसी के साथ थोड़ी सी इमली भिगो के रखी हुई थी। अब क्या करना है, इस दाल को एक बार वॉश कर लेना है। अब प्रेशर कुकर लेते हैं और दाल को इसमें ट्रांसफ़र कर लेना है। तो जैसे हम दाल नॉर्मल बनाते हैं वैसे ही हमें अभी प्रोसेस ये करना है, मतलब दाल पका के रखना है। तो यहाँ मैंने दाल को इसमें ट्रांसफ़र कर लिया है, थोड़ा सा नमक ऐड किया है और इसी में चुटकी भर हल्दी पाउडर, एक से डेढ़ गिलास पानी ऐड करके ना और कवर करके दाल को दो सीटी आने तक इसको पकने के लिए रख देना है। जैसे नॉर्मल दाल बनाते हैं हमें सेम वैसे ही इस प्रोसेस को करना है। तो यहाँ मैंने दाल को पकने के लिए रख दिया है जब तक कि हम इसका डो लगा लेते हैं। तो मैंने इस कप से एक कप गेहूं का आटा लिया है और साथ ही ये छोटे कप से मैंने बेसन लिया है। तो बेसन ऑप्शनल में है, टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो इस कप से मैंने गेहूं का आटा और इस छोटे कप से मैंने बेसन लिया है। अब इसी में हम स्वाद अनुसार नमक ऐड करेंगे। इसमें थोड़ा सा मैं लाल मिर्च पाउडर ऐड कर रही हूँ और चुटकी भर हल्दी पाउडर। यहीं थोड़ा सा अजवाइन ऐड करेंगे। तो इस तरह से हाथ से क्रश करके अजवाइन ऐड करना है और मोवन के लिए यहाँ दो चम्मच तक तेल ऐड करना है। अब सारी चीज़ों को मिक्स कर लेते हैं और हल्का गुनगुना पानी ऐड करके ना और इसका नॉर्मल डो लगा लेना है। डो जो है ना ज़्यादा गाढ़ा रखना है और ना ज़्यादा गीला। जैसे रोटी के लिए डो लगाते हैं सेम वैसे ही इसका डो लगाना है। डो की नीडिंग अच्छे से कर लेना है और अब इसको गीले कपड़े से कवर करके लगभग 10 मिनट तक के लिए रख देते हैं जब तक कि हम ये प्रोसेस कर लेते हैं। तो यहाँ मैंने दाल भी पका के रख ली है। अब क्या करना है, सिंपल ये हाथ वाली जो मथानी होती है इससे अच्छे से इसको मैश कर लेना है। दाल बहुत गाढ़ी है तो यहाँ थोड़ा सा पानी ऐड करके और बिल्कुल फाइन सी ये दाल बना लेना है। अच्छे से इसको मैश कर लेना है। ये देखिए बहुत ही सिंपल प्रोसेस है। अब क्या करते हैं, यहाँ मैंने एक कढ़ाई लिया है और कढ़ाई को गर्म कर लेंगे। इसी में हम दो बड़े चम्मच सरसों का तेल ऐड करेंगे। गर्म तेल में थोड़ा सा जीरा, यही थोड़ी सी राई और कुछ मेथी के दाने ऐड करेंगे। एक छोटा चम्मच हींग ऐड करना है और कुछ करी पत्ते ऐड करेंगे। अब इनको हल्का सा सौटे करते हैं और इसी में दो लाल मिर्च ऐड की है मैंने और थोड़ा सा दालचीनी और इसी में लौंग और काली मिर्च दो दो ऐड किया है। इनको हल्का सा पकाने के बाद ना यहीं एक बारीक कटी हुई प्याज ऐड करना है। प्याज को ना हल्का सा पका लेना है और यहीं मैंने ताज़ा ही लहसुन अदरक का पेस्ट बना के रखा है एक चम्मच तक, इसको ऐड कर देंगे। हल्का दरदरा सा है और यही मैंने एक हरी मिर्च ऐड की है। अब क्या करते हैं, इनको हल्का सा पकने देते हैं। जैसे ही प्याज का कलर चेंज होता है, यहीं एक बारीक कटा हुआ टमाटर ऐड कर देंगे। यहाँ ना मैंने थोड़ा सा नमक ऐड कर दिया है जिससे कि सारी चीज़ें अच्छे से पक जाए, मतलब टमाटर जल्दी गल जाए। यहीं धनिया पाउडर ऐड कर देंगे और इसी के साथ मैंने हल्दी पाउडर चुटकी भर ऐड किया है। लाल मिर्च पाउडर थोड़ा सा काश्मीरी लाल मिर्च और साथ ही मैंने थोड़ी सी तीखी मिर्च ऐड की है और यहीं एक छोटा चम्मच मैंने मैजिक मसाला ऐड किया है। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करते हैं और मसालों को थोड़ा सा पका लेते हैं जिससे कि इसमें फ्रेश टेस्ट आ जाएगा। अब क्या करते हैं, जो हमने दाल को मैश करके रखा है इसमें ट्रांसफ़र कर लेते हैं। इसी में ना और एक से दो गिलास तक पानी ऐड कर देंगे जिससे कि ये बिल्कुल पतली कंसिस्टेंसी में आ जाए। ये देखिए इस तरीके से बिल्कुल पतला सा रखना है इसको, क्योंकि अभी ये पकते पकते और गाढ़ी हो जाएगी। तो अब इसमें एक अच्छी सी उबाल आने देते हैं। यहीं कुछ चीज़ें और ऐड कर देते हैं। तो यहाँ मैंने मूंगफली भिगो के रखी थी, उसको ऐड कर दिया है। और इमली का पानी बना के रखा था, इमली पहले से ही भिगो के रख दी थी और उसका पल्प निकाल लिया है। इसमें ऐड कर देंगे लगभग चार चम्मच तक है इमली का पानी और यहीं ना थोड़ा सा गुड़ ऐड कर देंगे। तो इसका बहुत अच्छा फ्लेवर आता है और ये पकने के बाद ना जो जब मतलब पूरी डिश रेडी होती है तो सच में इसका टेस्ट बहुत बढ़िया लगता है। अब हम इसमें अच्छे से उबाल आने देते हैं और इसको अच्छे से पकने देते हैं। यही ना हमने जो डो लगा के रखा था, चलिए उसकी भी तैयारी कर लेते हैं। तो नेक्स्ट प्रोसेस के लिए ये देखिए मैंने यहाँ आटे का डो लगा के रखा था और ये अच्छे से फूल भी गया है, लगभग 10 से 15 मिनट हो भी गए हैं। अब क्या करते हैं, इसको थोड़ी सी नीडिंग करके ना यहाँ मैं इसको तीन पार्ट में डिवाइड कर लेती हूँ। एक बड़ी सी पतली सी रोटी बना लेना है। तो जितनी हम नॉर्मल रोटी बनाते हैं ना उससे थोड़ी सी थिक होना चाहिए। अब यहाँ किसी कटर से या किसी गिलास या कटोरी से इस तरह से छोटे-छोटे से ये फुल्की जैसे इसको कट कर लेना है। ये देखिए अब इसको निकाल लेते हैं और अब ये छोटी सी फुल्की की ही साइज है इसका। और अब आप मन चाहे इसको शेप दे दीजिए। तो मैं यहाँ आपको तीन तरह के इसकी डिज़ाइंस बताती हूँ, आपको जो पसंद आए या जो सिंपल लगता है ना आप उसी तरीके से बना सकते हैं। तो ये देखिए ये तरीका बहुत ही सिंपल है। इसको पहले एक साइड से फोल्ड करना है और फिर सेम इसी तरह से दूसरी साइड से भी फोल्ड कर देना है। तो बहुत सारी डिज़ाइंस होती हैं, आप अपने मन चाहे शेप्स में इसको बना सकते हैं। अभी लास्ट में एक सिंपल डिज़ाइन भी बताती हूँ जो कि आप कभी भी बना सकते हैं और उसमें तो बिल्कुल भी ये मतलब कोई झंझट नहीं होती। तो इस तरीके से मैंने यहाँ आपको दो डिज़ाइन बता दी हूँ जो कि बहुत ही सिंपल है और लुक वाइज बहुत अच्छी लगती है। जब हम इसकी बनी हुई डिश सर्व करते हैं तो बहुत ही अट्रैक्टिव लुक आता है।
यही मैंने एक रोटी और बेल के रख ली और चलिए मैं आपको बिल्कुल सिंपल सा तरीका बताती हूँ। तो मैं यहाँ इसको स्क्वायर शेप में कट कर लेती हूँ। वैसे तो इसी तरीके से बनाते हैं, बाकी तो आप कोई भी डिज़ाइन मतलब बना के उसमें डाल सकती हैं। तो इस डिश को Daal Dhokli बोलते हैं। दाल तो बन ही गई है और अब इसमें ये दाल में ढोकली ऐड कर देंगे। दाल ठंडी ना हो पाए, इस तरह से बबल्स आते रहें तभी इसमें ऐड करना है। अब इसको हल्के हाथ से इस तरह से एक बार स्टर कर देते हैं और अब लगभग 10 मिनट तक मीडियम टू हाई फ्लेम में इसको पकने देते हैं। 10 मिनट बाद देखेंगे आप कि जितनी हमने ये ढोकली ऐड की थी ना, उससे डबल साइज हो गया, अच्छे से फूल जाती हैं दाल के साथ और दाल का इसमें अच्छा सा फ्लेवर भी आ जाता है। ये देखिए अब ये बनके कंप्लीट होके रेडी हो गई हैं और लास्ट में अब इसमें ढेर सारी बारीक कटी हुई हरी धनिया ऐड करेंगे और फटाफट इसको मिक्स करके गर्मा गर्म Daal Dhokli को रायते के साथ या तो थोड़ा सा अचार हो, चटनी हो, पापड़ के साथ, प्याज या टमाटर के साथ सर्व कर सकते हैं। वाकई में बहुत ज़्यादा टेस्टी डिश लगती है। गर्मी में कई बार होता है कि पूरा खाना बनाने का मन नहीं करता, ख़ास तौर से शाम को ऐसा लगता है कि कुछ सिंपल सा बन जाए जो टेस्टी भी हो और बहुत ही मतलब ज़्यादा मेहनत भी ना हो, बहुत टेस्टी भी लगे। तो इस तरीके से ये डिश बना के रेडी कर सकते हैं। जब इसको पूरी तरीके से इस तरह से गार्निश करते हैं ना, ऊपर से थोड़ा सा पापड़ या तो सेव वाली नमकीन डाल के सर्व करते हैं तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो इस डिश को आप ज़रूर ट्राई करिएगा। अगर सेम तरीके से बनाएंगे ना तो बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। अगर आपने एक बार घर पे बना लिया ना तो ये सबकी पसंद हो जाएगी और आपको बनाने में बिल्कुल झंझट नहीं होगी।